दोस्तो अगर आप भी अपने प्लेस्टोर में कोई भी अप्लिकेशन को निस्टाल करना चाहते हैं लेकिन आपको एक SIRR मिलता है Your device is not compatible with this version तो इस वीडियो में इस प्रॉब्लिम को हम fix करने जा रहे हैं आज की वीडियो को दोस्तो आप पूरा last तक enjoy करना सबसे पहले दोस्तो प्लेस्टोर पे लॉंग टेप करके आई बटन पे क्लिक कर देना उसके बद सिंपली से दोस्तो आपको यहां पे बहुत सारे options देहने को मिलेगे storage पे क्लिक करते ही clear cache कर देना और उसके बद यहां पे दोस्तो आपने गूगल प्लेस्टोर में ऐसे ही करके आपको भी अपने गूगल प्लेस्टोर में जाना होगा और आपको यहां पे दोस्तो सिंपली से सर्च कर देना होगा digital well-being सबसे पहले आप ऐसा कीजिए कि आप पहले google play services को update कीजिए तो यहां पे मैं search करूँगा google play services digital well-being को हम बाद में update करेगे यहां पे देख लीजिगा मेरा application यहां पे career services देखने को मिल रहा है यहां पे कोई भी update देखने को नहीं मिलता है आपको यहां पे कोई update यह होता है दोस्तो तो आपको simply से ऐसे update कर देना होगा तो यह मेरा third step भी यहां पे done हो चुका है अब बढ़े अपने number four step में number four step में नीचे देख लीजगा join the beta option आ रहा है आपको career services में beta program जो है दोस्तों यहां पे join कर देना होगा तो मैंने beta program भी यहां पे join कर लिया तो दोस्तों इसके बाद आते हैं अपने next step की तरब next step में आपको simply से दोस्तों यहां पे play store के search books पे क्लिक करते ही digital well burning search कर देना होगा मैंने यहां पे digital well burning search कर दिया तो यह green logo का दूसरा application जो आपको देखने को मिल रहा है इसी application को आपको दोस्तों open कर देना होगा इस पे click करते ही check करना है कि आप अपडेट मिल रहा है या नहीं अगर update आ रहा है तो आपको इसे update कर देना होगा अगर update नहीं आ रहा है तो as it is इसे छोड़ देना है उसके बाद simply से back कीजिए बेक कर देने के बाद play store पे एक long tap कीजिए दोस्तों उसके बाद इस i button पे click करके फिर से आपको अपने play store का एक बार फिर से clear cash कर देना होगा जैसे clear cash हो जाता है उसके बाद simply से दोस्तों आपको back आजाना होगा अपने play store में और जो भी आप application install करना चाहते हो जो भी problem से पहले arise हो रही थी वो 101% दोस्तों fix हो जाएगी मेरी problem भी इसी trick से fix हो गई ओप दोस्तों आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा फुर्दर कोई भी issue होता है कोई भी question होता है मैंने telegram channel पे आजाएए उसकी link मैंने अपने वीडियो के description में दे रखी है